नमो नमः। संस्कृत निधि चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में हम आचार्य मम्मट द्वारा प्रतिपादित शब्द शक्ति को पढ़ने वाले हैं, जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण विषय है। तो आज हम देखेंगे शब्द शक्ति। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आचार्य मम्मट ने प्रथम उल्लास में काव्य लक्षण को परिभाषित करते हुए शब्द तथा अर्थ की समष्टि को काव्य कहा है। अर्थात शब्दार्थ अलग-अलग काव्य नहीं होते, वे दोनों मिल करके काव्य बनते हैं। तो इस काव्य लक्षण को समझने के लिए शब्द तथा अर्थ का ज्ञान होना भी अति आवश्यक है। इसीलिए मम्मटाचार्य ने द्वितीय उल्लास में शब्दार्थ के स्वरूप का परिचय प्रस्तुत किया है और इस उल्लास का नाम है शब्दार्थ स्वरूप निर्णय। तो दूसरे उल्लास में हमें इसका उल्लेख मिलता है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो शब्द शक्ति को समझने के लिए हमें पहले शब्द और अर्थ को देखना होगा। तो शब्द आचार्य मम्मट के अनुसार तीन प्रकार के शब्द कहे गए हैं, वाचक, लक्षक और व्यंजक। ये तीन प्रकार के आचार्य मम्मट ने शब्द माने हैं। अब इन्हीं तीन शब्दों के अनुसार तीन अर्थ भी होंगे। जैसे जो वाचक होगा उसका जो अर्थ होगा उसे हम कहेंगे वाच्यार्थ या फिर मुख्यार्थ। लक्षक का जो अर्थ होगा उसे कहेंगे लक्ष्यार्थ। व्यंजक का जो अर्थ होगा उसे कहेंगे व्यंग्यार्थ। तो इस प्रकार से तीन शब्द माने हैं उन्होंने और तीन ही अर्थ माने हैं। अब ये जो तीन प्रकार के शब्द हैं, इन तीन प्रकार के शब्दों से ही तीन प्रकार के अर्थों की प्रतीति होती है। ये जो अर्थ की प्रतीति कराने वाली जो शब्द की शक्तियां हैं उसको हम क्या कहते हैं? शब्द शक्ति। तीन प्रकार के शब्दों से हमें तीन प्रकार के अर्थों की प्रतीति हुई। ये हमने यहाँ ऊपर देखा कि तीन प्रकार के शब्द हैं, तीन प्रकार के अर्थ हैं। तो इन तीन प्रकार के शब्द जो वाचक, लक्षक और व्यंजक है, इनसे जो तीन प्रकार के अर्थ वाच्यार्थ, लक्ष्यार्थ और व्यंग्यार्थ, इनकी प्रतीति कराने वाली शब्द की शक्तियों को क्या कहते हैं? शब्द शक्तियां। और ये भी आचार्य मम्मट ने तीन मानी। तीन प्रकार के शब्द हैं, तीन प्रकार के अर्थ हैं, तो शब्द शक्तियां भी कितनी हुई? तीन। और क्या हुई वे तीनों? अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। ये तीन प्रकार की शब्द शक्तियां हैं। तो अब हम एक एक करके इन तीनों शब्द शक्तियों को विस्तार पूर्वक देखेंगे। पहली है अभिधा शब्द शक्ति।
तो अभी हमने जैसे देखा कि जो तीन प्रकार के अर्थ हैं उसमें जो वाच्यार्थ है उसको हमने मुख्यार्थ भी कहा। यहाँ देखिए जो वाच्यार्थ है उसको हमने मुख्यार्थ भी कहा। अब वो मुख्यार्थ क्यों कहा? तो जैसे हम बात करें जो हमारा शारीरिक अर्थात हमारा जो शरीर है, हमारे जो शारीरिक अवयव हैं, उनमें हमारे मुख की प्रधानता कही गई है। और जब हम देखेंगे तो सबसे पहले हमारा मुख ही किसी को दिखाई देगा। तो इसी प्रकार से जो वाच्य, लक्ष्य और व्यंग्य, ये तीनों प्रकार के जो अर्थ हैं उनमें से वाच्य की प्रधानता होने के कारण और सबसे पहले उपस्थित होने के कारण इसको क्या कहा गया है? मुख्यार्थ। ठीक है, मुख की, मुख के समान इसकी प्रधानता होने के कारण और सबसे पहले इसी से हमें अर्थ ज्ञात होता है, तो इसलिए इस वाच्यार्थ को ही हम क्या कहेंगे? मुख्यार्थ। अब आचार्य मम्मट के अनुसार इसको क्या कहा गया है, इसकी कारिका देखते हैं, उन्होंने इसकी क्या परिभाषा दी है। तो अभिधा के लिए उन्होंने कहा है स मुख्यो अर्थस्तत्र मुख्यो व्यापारो अस्या अभिधो, अभिधोच्यते। ये आचार्य मम्मट ने अभिधा की परिभाषा दी है। अब इसका अर्थ देखिए क्या अर्थ है। तो यहाँ देखिए जो स शब्द है वो आया है साक्षात सांकेतिक अर्थ के लिए, स अर्थात साक्षात सांकेतिक, और जो अस्य है यहाँ पर व्यापारो अस्य जो लिखा हुआ है, व्यापारः प्लस अस्य, तो यहाँ पर जो अस्य है वो आया है शब्दस्य के लिए। अस्य किसके लिए आया है? शब्दस्य के लिए। तो अर्थ देखिए, स अर्थात वह, वह किसके लिए? साक्षात सांकेतिक अर्थ, मुख्य अर्थ, वह साक्षात सांकेतिक मुख्य अर्थ है। तत्र उसमें, अस्य अर्थात शब्दस्य शब्द का, उसमें इसका अर्थात शब्द का मुख्य व्यापार, जो मुख्य व्यापार है, अभिधो अभिधोच्यते, अलग अलग करेंगे तो अभिधा उच्यते, वह अभिधा कहलाता है। अर्थात उन तीनों में से जो तीन शब्द शक्तियां कही गई है उनमें से जो साक्षात संकेतित अर्थ है वो मुख्य है, और उसमें जो शब्द का जो मुख्य व्यापार कहलाता है, शब्द का जो मुख्य व्यापार कहलाता है वो क्या कहलाती है, वो कौन सी शब्द शक्ति है? अभिधा शब्द शक्ति। तो ये है पहली शब्द शक्ति। दूसरी है लक्षणा। लक्षणा शब्द शक्ति क्या है?
अब जो पहले हमने देखा कि जो शब्द शक्ति अर्थ का बोध कराती है, अर्थात जो सबसे पहले हमें अर्थ का बोध कराएगी वो कौन सी शब्द शक्ति हुई? अभिधा शब्द शक्ति। किंतु कुछ स्थानों पर क्या होता है कि जो मुख्यार्थ है उसका वाक्य के अन्य पदों के अर्थों के साथ अन्वय नहीं बन पाता है। सबसे पहले हमें किससे ज्ञान होता है? अर्थ का अभिधा से। लेकिन कुछ स्थानों पर क्या है, मुख्यार्थ का वाक्य के अन्य पदों के अर्थों के साथ अन्वय नहीं बन पाता। तो इस स्थिति में क्या होता है, जो अन्य अर्थ की प्रतीति जिस शब्द शक्ति से होगी, अर्थात उस अभिधा जो वाच्यार्थ है, जो मुख्यार्थ है, उसके अतिरिक्त जिस अर्थ की प्रतीति हमें होती है, उस शब्द शक्ति को हम क्या कहेंगे? लक्षणा शब्द शक्ति। अब आचार्य मम्मट इसकी क्या परिभाषा देते हैं देखिए, मुख्यार्थ बाधे तद योगे रूढ़ितो अथ प्रयोजनात् अन्यो अर्थो लक्ष्यते यत् सा लक्षणारोपिता क्रिया। यहाँ पर देखिए कुछ मुख्य मुख्य शब्द हैं जिसको पहले हम अर्थ देखेंगे, उसके बाद देखेंगे, तो उन पदों को आपको ध्यान रखना है। यदि आप उनको ध्यान रखेंगे तो लक्षणा आपको बहुत अच्छे से समझ आएगी। यहाँ देखिए अर्थ देखिए पहले, मुख्यार्थ बाधे अर्थात मुख्य अर्थ का बाध होने पर, सती सप्तमी होने अर्थ में सप्तमी, तो मुख्यार्थ का बाध होने पर तद योगे, तद अर्थात तद किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? मुख्यार्थ के लिए, तो तद योगे उसका योग होने पर अर्थात संबंध होने पर, तो उसके किसके? मुख्यार्थ के साथ योगे, योग होने पर अर्थात संबंध होने पर, रूढ़ितो अथ प्रयोजनात्, रूढ़ितः अर्थात रूढ़ी से, अथ अथवा प्रयोजनात् या प्रयोजन से। अब यहाँ देखिए अथ से यहाँ पर वा विकल्प का आचार्य मम्मट ने निरूपण किया है कि रूढ़ी और प्रयोजन में से कोई एक। इसको अभी हम आगे और अच्छे से समझेंगे, उदाहरण से देखेंगे तब। पर यहाँ आपको ये ध्यान रखना है कि अथ यहाँ अथवा के लिए आया है। तो तीन हमें यहाँ पर व्यापार दिखे कि मुख्यार्थ का बाद होने पर, तद योगे अर्थात उसके किसके, मुख्यार्थ के साथ योग होने पर अर्थात संबंध होने पर, रूढ़ितः रूढ़ी से, अथ अथवा प्रयोजनात् प्रयोजन से, यत जिसके द्वारा अन्य अर्थः लक्ष्यते अन्य अर्थ लक्षित होता है, सा क्रिया वह क्रिया अर्थात व्यापार, लक्षणा वह आरोपिता क्रिया वो आरोपित व्यापार लक्षणा लक्षणा कहलाता है।
आई होप कि आपको ये अर्थ समझ आया होगा। अभी हम आगे इसको और अच्छे से समझेंगे। मेन आपको यहाँ तीन बातों का ध्यान रखना है कि मुख्यार्थ का बाद, तद योगे अर्थात मुख्यार्थ के साथ उसका संबंध, किसका संबंध? लक्ष्यार्थ का। अन्य अर्थ हमें क्या पता चलेगा? लक्षणा से लक्ष्यार्थ का पता चलेगा ना। तो पहले मुख्यार्थ का बाद होगा, उसके पश्चात मुख्यार्थ के साथ उसका संबंध होगा, और फिर रूढ़ी अथवा प्रयोजन से जहां अन्य अर्थ लक्षित होता है उस व्यापार को हम क्या बोलेंगे? लक्षणा। ये हो गई आचार्य मम्मट के अनुसार लक्षणा की परिभाषा जो आपको याद होनी चाहिए। तो यहाँ पर हमने देखा कि लक्षणा के व्यापार हेतु हमें तीन हेतुओं की आवश्यकता हुई, तीन हेतु की हमको आवश्यकता हुई। तीन हेतु क्या क्या? मुख्यार्थ बाधे, मुख्यार्थ का बाध होने पर, तद योगे, तद किसके लिए आया? मुख्यार्थ के लिए, तो मुख्यार्थ के साथ लक्ष्यार्थ का संबंध होने पर, और रूढ़ी प्रयोजन, रूढ़ी तो अथ प्रयोजनात् ऐसा था लक्षण में, तो रूढ़ी या प्रयोजन। अब यहाँ ये बात को विशेष ध्यान रखना है कि रूढ़ी और प्रयोजन में से एक ही होगा, दोनों नहीं होंगे, एक ही होगा। तो ये तीन व्यापार जब होंगे तो वहां कौन सी शब्द शक्ति आएगी? लक्षणा। अब उदाहरण से समझिए कि ये होगा कैसे। तो जैसे पहला उदाहरण है गंगायाम घोष, गंगा में घोष, हम ऐसा अर्थ करते हैं। तो यहाँ पर जो गंगायाम है उसका शाब्दिक अर्थ अगर हम देखें, अभिधा से हमें जो अर्थ प्राप्त हो रहा है वो हो रहा है जल की धारा। गंगा अर्थात प्रवाह रूप जल की धारा, इस तरह से। घोषः आभीरों की पल्ली अर्थात बस्ती। तो अभिधा से हमें यहाँ अर्थ प्राप्त हुआ कि जल की धारा पर आभीरों की बस्ती है, पल्ली है, इस प्रकार से ये हमको अभिधा से यहाँ गंगायाम घोषा में अर्थ प्राप्त हुआ। तो गंगा की धारा में क्या आभीरों की बस्ती होना संभव है? नहीं है। इसलिए यहाँ पर जो अन्वय है, जो अन्य अर्थ के साथ अन्वय नहीं बन पा रहा है। हमने पीछे देखा था कि कुछ स्थानों पर मुख्यार्थ का वाक्य के अन्य पदों के अर्थों के साथ अन्वय नहीं बन पा रहा है। वही स्थिति यहाँ बन रही है कि गंगा की धारा पर आभीरों की बस्ती होना संभव नहीं है। इसलिए यहाँ अन्वय के अनुपन्न होने के कारण, अन्वय के संभव न होने के कारण मुख्यार्थ का बाद हो गया। जो हमें अभिधा से जो अर्थ मिला वो हमारा मुख्यार्थ था, वाच्यार्थ था, उसका यहाँ पर बाद हो गया। तो हमारी जो लक्षणा के लिए पहली शर्त थी वो पूरी हो गई।
अब मुख्यार्थ का बाद हुआ, उसके बाद यहाँ पर लक्षणा शब्द शक्ति आई। तो लक्षणा से क्या हुआ, जो गंगाया जो पद था उसका क्या अर्थ हो गया? गंगा के तट पर। उसका क्या अर्थ हुआ? गंगा के तट पर आभीरों की बस्ती है। जब जैसे ही हमने लक्षणा का आश्रय लिया तो जो गंगा जल प्रवाह था उसका अर्थ लक्ष्यार्थ हो गया तट पर। तो अर्थ हो गया पूरा गंगा के तट पर आभीरों की बस्ती है। तो हमने देखा कि तद योगे, दूसरी हमारी शर्त क्या है? तद योगे, जो मुख्यार्थ है उसके साथ लक्ष्यार्थ का संबंध होना चाहिए। मुख्यार्थ क्या था? गंगा के जल प्रवाह में। तो गंगा के जल प्रवाह में और गंगा के तट में अब एक सामीप्य संबंध है। यहाँ पर क्या संबंध हुआ? जो गंगा का जल प्रवाह है उसके समीप ही उसका तट होगा, तो यहाँ पर उन दोनों का क्या हो गया है? सामीप्य संबंध हो गया है। तो दूसरी शर्त भी हमारी पूरी हो गई। अब कहते हैं रूढ़ी और प्रयोजन, इन दोनों में से कोई एक स्थिति होनी चाहिए। तो यहाँ पर क्या स्थिति है? यहाँ पर है शैत्य पावनत्व आदि। ये क्या है उसका प्रयोजन? शीतलता और पावनता। वहां पर आभीरों की बस्ती दिखाने का प्रयोजन क्या है? शीतलता और पावनता। ये वहां पर प्रयोजन हो गया। आभीरों की बस्ती के वहां होने का क्या कारण है? कि वहां पानी है तो ठंडा रहेगा, उसके अलावा गंगा को पवित्र माना जाता है तो पवित्रता उसका एक प्रयोजन हो गया। तो इस प्रकार से वो हो गया हमारा तीसरा संबंध। और ये कौन सी लक्षणा का उदाहरण हुआ? प्रयोजनवती लक्षणा का। ये कौन सी का हुआ? गंगायाम घोष प्रयोजनवती। ये मुख्य रूप से आपको ध्यान रखना है रूढ़ी और प्रयोजन, क्योंकि जब परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है तो इस प्रकार से पूछ लिया जाता है कि प्रयोजनवती लक्षणा का निम्न में से कौन सा उदाहरण है। तो गंगायाम घोष प्रयोजनवती लक्षणा का उदाहरण है। ये आपको यहाँ तक आई होप कि समझ आया होगा। अब हम बात करें रूढ़ी की। यहाँ मैंने वो उदाहरण लिखा नहीं है। कर्मणि कुशलः, ये किसका उदाहरण है? रूढ़ी का। रूढ़ी अर्थात जो अर्थ प्राचीन काल से किसी विशेष अर्थ में रूढ़ हो गया है, अर्थात वो उसी अर्थ में हम उसको मानते हैं। जैसे कि कर्मणि कुशलः, कुशलः जो शब्द है वो रूढ़ अर्थ, रूढ़ शब्द है। वो कुशल अर्थात जो किसी कार्य में बहुत ही निपुण है, इस तरह से कुशल का अर्थ होता है। तो जो प्राचीन काल था उसमें कुशलः का क्या अर्थ होता था? कुशान लाती इति कुशलः। कुशान अर्थात कुश नाम की एक ग्रास होती है, घास होती है एक, जो उसमें वो ऊपर से क्या बहुत नुकीली होती है। तो जो शिष्य वगैरह होते थे गुरुओं के और तो उनको अपने गुरु के लिए वो कुशा लानी होती थी, तो वो ऊपर से वो एक बहुत नुकीली होती थी, तो उसको अपने आप में तोड़कर लाना बहुत ही कठिन कार्य था। तो इसलिए वो कुशलः जो प्राचीन काल में जो अर्थ था वो था कुशान लाती इति कुशलः, अर्थात कठिन कार्य को जो करने में सक्षम है, उस कुश को लाने में जो सक्षम है वो कुशल था। किंतु धीरे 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 उस कुशल का क्या अर्थ होता गया, अगर भाषा विज्ञान में आपने पढ़ा होगा अर्थ संकोच करके, तो अर्थ संकोच का ये एक कारण है कुशलः। एक अर्थ में ये संकुचित हो गया। इसका विशेष अर्थ तो है कि जो कुशों को लाता है, पर आजकल कौन कुशों को लाएगा, इसलिए ये इसका अर्थ संकुचित हो गया। कुशलः अर्थात जो किसी कार्य में निपुण है, इस तरह से ये, तो ये जो उदाहरण है वो रूढ़ी का हो गया। तो रूढ़ी से आपको ये समझना है कि जो किसी एक अर्थ में रूढ़ चला आ रहा है, जो जैसे हम आज क्या प्रवीण जो शब्द है वो प्राचीन काल में इस प्रकार से उसका अर्थ था कि जो वीणा बजाने में कुशल है उसको हम कहते थे प्रवीण। किंतु आज प्रवीण ऐसा तो नहीं है कि केवल वीणा बजाने वाले के लिए उपयुक्त होता है, वो भी इसी प्रकार जैसे कुशलः निपुण के लिए होता है वो ही प्रवीण भी उसी अर्थ में प्रयुक्त होता है। तो ऐसा शब्द जो किस मतलब किसी समय से, परंपरा से किसी विशेष अर्थ में रूढ़ हो गया हो, प्रसिद्ध हो गया हो, उसको हम रूढ़ी कहेंगे। तो ये तो थे लक्षणा के दो उदाहरण, प्रयोजनवती और रूढ़ी लक्षणा के। कर्मणि कुशलः, ये किसका उदाहरण होगा? रूढ़ी का। अब हम देखते हैं लक्षणा के भेद। ये थोड़े से भेद आपको हो सकता है समझने में थोड़ा टाइम लगे, पर आप लोग ध्यान से अगर इसको समझेंगे तो ये बहुत ही सरल है। पहले तो आपको ध्यान रखना है, पूछा जाएगा लक्षणा के कितने भेद हैं, तो लक्षणा तेन षड्विधा, तेन आया है आचार्य मम्मट के लिए, तो उनके द्वारा लक्षणा छह प्रकार की है। उन्होंने लक्षणा छह प्रकार की कही है। अब ये जो छह प्रकार हैं यही थोड़े से टेढ़े हैं कि किस प्रकार से उन्होंने छह प्रकार माने हैं। तो पहले हम एक बार सारे छह प्रकार देखेंगे, फिर मैं आपको लास्ट में बताऊंगी कि इनके जो भेद हुआ है वो किस प्रकार से हुआ है, अर्थात कौन सी लक्षणा का कौन सा भेद है, इस तरह से। तो जो पहली और मुख्य है वो है उपादान लक्षणा। उपादान लक्षणा स्वसिद्धये पराक्षेप। आचार्य मम्मट ने कहा है स्वसिद्धये अर्थात अपनी सिद्धि के लिए पर आक्षेप, पर अर्थात अन्य का आक्षेप कर लेना, अर्थात अन्य अर्थ का ग्रहण कर लेना उपादान लक्षणा है। स्वसिद्धये पराक्षेप, अपनी सिद्धि के लिए अन्य अर्थ का आक्षेप कर लेना, ये क्या है? उपादान लक्षणा।
ये हो गई उपादान। अब इसका उदाहरण से आप इसको समझिए कि कैसे अन्य अर्थ का आक्षेप करती है। हम कहते हैं कुंताः प्रविशंति। कुंताः अर्थात भाले, भाले प्रवेश कर रहे हैं, हमने ऐसा कहा। तो क्या भाले प्रवेश कर सकते हैं? भालों में वो क्षमता है प्रवेश करने की? क्या वो चल सकते हैं? क्योंकि भाला तो एक अचेतन वस्तु है, वो चल नहीं सकते हैं, इसलिए वो स्वयं तो यहाँ प्रवेश प्रवेश कर नहीं सकता है, इसलिए यहाँ पर मुख्यार्थ बाधित हो गया। जैसे ही हमने कहा भाले प्रवेश कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो हमें अभिधा से जो अर्थ प्राप्त हुआ वो यहाँ पर मुख्यार्थ का यहाँ पर बाध हो गया। तो जो कुंता शब्द है उसने अपनी अपने अन्वय की सिद्धि के लिए स्वसिद्धये, आपको हर शब्द को ध्यान रखना है तो आप अच्छे से इसको समझ पाएंगे। तो स्वसिद्धये अर्थात अपनी सिद्धि के लिए जो कुंताह शब्द है उसने अन्य अर्थ का ग्रहण किया। अन्य अर्थ किसका ग्रहण किया? कुंतधारी पुरुष। तो कुंताह का पुरुष शब्द का उसने अर्थ का ग्रहण किया। तो जैसे ही उसने पुरुष का ग्रहण किया तो क्या अर्थ बन गया? कुंताह पुरुषाः प्रविशन्ति। तो कुंतधारी पुरुष प्रवेश कर रहे हैं, क्योंकि पुरुष चेतन है और उनके हाथ में कुंत है अर्थात भाले हैं, तो उनको लेकर के वो प्रवेश कर रहे हैं। तो ये हो गया यहाँ पर अपने अर्थ की सिद्धि के लिए उसने जो कुंत था उसने अन्य अर्थ का आक्षेप किया, अर्थात वो खुद भी रहेगा और अन्य अर्थ का भी ग्रहण कर लेगा, वो होगी उपादान लक्षणा। तो यहाँ मुख्यार्थ का बाद हुआ और उनका आपस में संबंध भी हुआ, क्योंकि कुंत मतलब जो पुरुष है उसके हाथ में कुंत है, तो यहाँ पर उनका संबंध भी हुआ आपस में। और जो कुंतधारी पुरुष हैं उनकी बहुलता को सूचित करना यहाँ इस लक्षणा का प्रयोजन है। तो ये कौन सी लक्षणा का उदाहरण हुआ? प्रयोजनवती उपादान लक्षणा। अब यहाँ इसको ध्यान रखना है, यहाँ पर प्रयोजन है किंतु और कौन सी लक्षणा है? उपादान लक्षण लक्षणा, छह लक्षणा है कुल, उसमें उपादान लक्षणा है यहाँ पर, क्योंकि जो कुंत है उसने अन्य अर्थ का अपनी सिद्धि के लिए ग्रहण कर लिया है, तो ये प्रयोजन होने के कारण प्रयोजनवती और अपने अर्थ के लिए या अपनी सिद्धि के लिए दूसरे का ग्रहण करने के कारण उपादान लक्षणा। तो यदि एग्जाम में पूछा जाता है कुंताः प्रविशंति ये किस लक्षणा का उदाहरण है, तो आपको बताना है प्रयोजनवती उपादान लक्षण।
अगली देखिए, ये तो थी पहली। दूसरी लक्षणा है लक्षण लक्षणा। लक्षण लक्षणा अर्थात इसकी उल्टी, परार्थम स्वसमर्पणम। वो तो थी अपनी सिद्धि के लिए दूसरे का ग्रहण कर लेना। ये क्या करती है लक्षण लक्षणा? परार्थम स्वसमर्पणम, दूसरे के अर्थम अर्थ की सिद्धि के लिए स्वसमर्पणम, अपना समर्पण कर देती है, अर्थात खुद का त्याग कर देती है। दूसरे की सिद्धि के लिए जो लक्षणा अपना त्याग कर देती है वो कौन सी वृत्ति है? लक्षण लक्षणा। तो ये आपको इनकी डेफिनेशन याद रखनी है। इसको यदि आप याद रहेंगे, याद रखेंगे तो आपको आसानी से ये समझ आएंगी। और इसको हम लक्षण लक्षणा को जहत स्वार्था भी कहते हैं और जहल लक्षणा भी कहते हैं, और उपादान को अजहत अर्थात जो छोड़ी नहीं जाती है। इस तरह से लक्षण लक्षणा का उदाहरण गंगायाम घोष ही है, जो हम पीछे भी देख चुके हैं। यहाँ पर जो गंगा पद है वो तट रूप अन्य अर्थ की सिद्धि के लिए। यहाँ पर हमें क्या अर्थ चाहिए गंगायाम घोषा में कि तट पर आभीरों की बस्ती है। तो जो गंगा शब्द है वो अपने अर्थ, अपने अर्थ का, अपने खुद का यहाँ पर क्या अर्थ हुआ था गंगा का, अभिधा से हम देखेंगे तो मुख्य अर्थ क्या हुआ था? जल प्रवाह। ऐसा तो नहीं होगा ना गंगा के जल प्रवाह में आभीरों की बस्ती है, तो वो अपने मुख्यार्थ जल प्रवाह को छोड़कर अन्य अर्थ की सिद्धि के लिए, तट की सिद्धि के लिए अपने अर्थ को यहाँ पर छोड़ देता है, तो वो है गंगायाम घोष। फिर आती है तीसरी सारोपा लक्षणा। सारोपा लक्षणा ये क्या होती है? सारोपा अन्या तु यत्रोक्तौ विषयी विषयस्तथा। अब इसमें आपको आसान सी बात ये याद रखनी है कि इसमें उपमान और उपमेय दो चीजें होती है और दोनों का वाक्य में शब्दतः कथन होता है। उपमान और उपमेय दोनों का वाक्य में शब्दतः कथन होता है। इसको जब हम उदाहरण के साथ देखेंगे तो और अच्छे से समझ आएगा। पर सारोपा के लिए आपको याद रखना है कि विषयी विषयी विषयः, विषयी विषयः तथा विषयी और विषय, विषयी अर्थात उपमान, विषय अर्थात उपमेय। तो उपमान और उपमेय दोनों का यत्र जहां उक्तौ कह दिए गए हों, कि विषय और विषय अर्थात उपमान और उपमेय जहां दोनों कह दिए गए हों, कह दिए गए हों मतलब वो वहां शब्दतः जिनका कथन हो गया हो, वाक्य में हमें उपमान भी दिखाई दे रहा हो और उपमेय भी दिखाई दे रहा हो, वहां कौन सी लक्षणा होगी? सारोपा लक्षणा। उदाहरण से आपको और अच्छे से समझ आएगा, पर पहले अभी आप इसकी परिभाषा को समझिए, क्योंकि इसके उदाहरण को समझने से पहले हमें अन्य लक्षणाओं को समझना आवश्यक होगा, अन्यथा वो उदाहरण हमें समझ नहीं आएंगे। तो अभी आपको परिभाषा समझनी है, आगे हम उदाहरण देखेंगे।
अब देखेंगे हम साध्य वसाना लक्षणा। साध्य वसाना क्या है? विषयंतः कृते अस्मिन् सा स्यात् साध्य वसानिका। पीछे सारोपा में था कि विषय और विषय दोनों का शब्दतः कथन। साध्य वसाना में क्या है कि जो विषय है, विषय अंतःकृते, विषय के द्वारा अस्मिन इसमें अंतःकृते, अंतःकृते अर्थात अंदर ले लिए जाना, अर्थात निगीर्ण कर लेना, जहां पर हो वो साध्य वसानिका होगी। कहने का तात्पर्य है उपमान उपमेय को अपने अंदर निगीर्ण कर लेता है तो उसको हम कह देते हैं साध्य वसाना। तो कहने का तात्पर्य है यहाँ पर केवल उपमान का ही कथन होगा, शब्दतः उपमेय का कथन नहीं होगा, ये आपको समझना है। सारोपा में उपमान उपमेय दोनों का शब्दतः कथन था, किंतु साध्य वसाना में ऐसा नहीं है। जो उपमान होता है वो उपमेय का निग्रहण कर लेता है, इसलिए ये कौन सी लक्षणा है? साध्य वसाना लक्षणा। ये उदाहरण से देखेंगे, किंतु इनके उदाहरण देखने से पहले हमको शुद्धा और गौणी जो पांचवे हमारे भेद हैं, पांचवे और छठे, उनको समझना होगा। उसके पश्चात हम सारोपा और साध्यवसाना दोनों का ही लक्षण देखेंगे, दोनों के ही उदाहरण देखेंगे। तो गौणी, फिर देखिए साध्यवसाना और सारोपा को समझाने के बाद आचार्य मम्मट ने लिखा है कि भेदौ इमौ च सादृश्यात् संबंधांतरस्तथा गौणौ शुद्धौ च विज्ञेयौ। इमौ भेदौ, इमौ भेदौ अर्थात ये दोनों भेद, ये दोनों कौन से? सारोपा और साध्यवसाना, इन दोनों की बात हो रही है, सारोपा और साध्यवसाना। सादृश्यात, सादृश्य के कारण से, तथा संबंधांतरः और अन्य संबंध के कारण से। दो बातें हैं यहाँ पर, दो भेदों की बात की। दो भेद कौन से हैं? पीछे वाले सारोपा और साध्यवसाना। इसीलिए हम उदाहरण को आगे समझेंगे क्योंकि पहले इसको समझना आवश्यक है। तो इमौ भेदौ, ये दोनों भेद अर्थात सारोपा और साध्यवसाना, सादृश्यात, सादृश्य के कारण से, तथा और संबंधांतर, संबंधांतर अर्थात अन्य संबंध से युक्त होने के कारण से, गौणौ च शुद्धौ, गौण और शुद्ध विज्ञेयौ के भेद समझने चाहिए। फिर से समझिए कि ये जो दो भेद पीछे बताए हैं, सारूपा और साध्यवसाना, ये दोनों एक तो सादृश्य के कारण से और एक अन्य संबंध के कारण से, सादृश्य के अतिरिक्त अन्य संबंध के कारण से, जिसमें सादृ-, एक में तो सादृश्य होगा, अब किसमें होगा वो देखेंगे, एक में सादृश्य होगा और एक में सादृश्य से इतर संबंध होगा, अर्थात सादृश्य के अतिरिक्त कोई भी संबंध हो सकता है पर सादृश्य नहीं होगा। तो ये दोनों क्रमशः क्रमशः गौणी और शुद्धा के भेद माने जाएंगे। तो सादृश्यात क्रमशः, सादृश्य किसके साथ जुड़ेगा? गौणी के साथ। क्रमशः पद का वहां यूज किया है उन्होंने, तो सादृश्य अर्थात गौणी और संबंधांतर अर्थात शुद्धा। सादृश्य जहां होगा वहां गौणी लक्षणा होगी और अन्य जो भी संबंध होगा, सादृश्य के अतिरिक्त जो भी संबंध होगा वो होगा शुद्धा लक्षणा में। I hope कि आपको समझ आया होगा। तो गौणी से हमें समझना है कि सादृश्य मूला, जो भी सादृश्य मूला लक्षणा होगी वो कौन सी होगी? गौणी। शुद्धा जो होगी वो होगी सादृश्य से इतर कोई भी संबंध। सादृश्य संबंध होगा गौणी का और सादृश्य से इतर जो भी कोई संबंध होगा वो कोई भी हो सकता है। ऐसा कोई इन्होंने विशेष रूप से कोई वहां पर कुछ प्रयोग किया नहीं है। तो बस इतना आपको ध्यान रखना है कि सादृश्य से इतर जो भी संबंध होगा वो शुद्धा का होगा। तो अब इस तरह से हमें क्या पता चला कि गौणी और शुद्धा दोनों के ही सारोपा और साध्य साध्यवसाना भेद होते हैं। इन्होंने कहा दोनों, ये दोनों भेद, ये दोनों अर्थात सारोपा और साध्यवसाना गौणी के भी भेद होंगे और शुद्धा के भी भेद होंगे। अभी इसीलिए मैंने आपको कहा था ये इसका जो भेद वाला जो टॉपिक है वो आपको थोड़ा कंफ्यूज करेगा, पर जैसे ही हम इसके सारे उदाहरण देख लेंगे तो पीछे मैंने आपको एक चार्ट बना के समझाने की कोशिश है, तो I hope कि आपको उससे अच्छे से समझ आएगा। यहाँ आपको समझना है ये दोनों जो भेद हैं सारोपा और साध्यवसाना, ये दोनों गौणी के भी हैं और दोनों ही शुद्धा के भी हैं। अब हम इन चारों को उदाहरण के साथ समझते हैं, सारोपा, साध्यवसाना, गौणी और शुद्धा। तो पहले देखते हैं गौणी के दोनों भेद। गौणी के सारोपा साध्यवसाना दोनों होते हैं, तो गौणी सारोपा लक्षणा के भेद हम पहले देखेंगे। तो पहला सारोपा का जो उदाहरण है वो है गौरवाहिक। गौरवाहिक, तो यहाँ पर देखिए दो शब्द हैं, गौ और वाहिक। हमने पढ़ा था सारोपा में कि जहां पर उपमेय और उपमान दोनों का शब्दतः कथन हो। यहाँ देखिए गौ और वाहिक दो शब्द हैं, दोनों का हमें कथन यहाँ दिखाई दे रहा है, शब्द में दोनों को एक साथ कहा गया है, ऐसा नहीं है एक है और एक नहीं है। गौ और वाहिक ये दोनों ही यहाँ पर शब्दतः कथित हैं। तो यहाँ पर जो गौ है वो तो है उपमान और वाहिक जो है वो है आरोप का विषय अर्थात उपमेय, उपमा करने योग्य।
तो गौर वाहिक, यहाँ पर दोनों का शब्दतः कथन हो गया, इसलिए तो यहाँ पर कौन सी लक्षणा है? सारोपा लक्षणा। हमने कहा ना गौणी सारोपा, तो यहाँ पर क्योंकि गौ और वाहिक दोनों का शब्दतः कथन है, इसलिए यहाँ कौन सी लक्षणा हो गई? सारोपा। ऐसे ही हम देखें गौणी तो है ही, क्योंकि गौ और वाहिक दोनों में सादृश्य है, तो इसलिए गौणी हो गई, क्योंकि गौ के समान हम वाहिक को बता रहे हैं ना कि जो वाहिक एक देश का नाम है, तो गौ के समान वाहिक देश निवासी, इस तरह से तो उन दोनों की सादृश्यता यहाँ बताई जा रही है, इसलिए तो गौणी हो गई। और दोनों का शब्दतः कथन होने के कारण कौन सी हो गई? सारोपा। फिर हम देखें गौणी साध्यवसाना लक्षणा, तो साध्यवसाना अर्थात जो जो उपमान है वो क्या करता है? उपमेय का निगरण कर लेता है। जो उपमान है गौ, वो उपमेय का निगरण कर लेता है। तो उससे क्या समझ आया कि हमें केवल उपमान ही दिखाई देगा, हमें क्या देखा? केवल उपमान ही यहाँ दिखाई देगा। तो देखिए उदाहरण देखिए, गौर अयम, यहाँ पर हमें वाहिक कहीं भी नहीं दिख रहा है, तो इसका मतलब यहाँ एक का ही शब्दतः कथन हो रहा है। जो उपमान है गौ, उसने जो वाहिक है उपमेय, उसका निगरण कर लिया है, उसको अपने अंदर ले लिया है, अर्थात निगीर्ण मतलब निगल लेना, तो उसको अपने अंदर ले लिया है, तो इसलिए यहाँ पर जो है वो साध्य वसाना लक्षणा होगी। और गौ और वाहिक यहाँ पर है तो दोनों, मतलब वाहिक यहाँ नहीं है पर हमें अर्थ से तो यही समझ आ रहा है, तो वाहिक दोनों होने के कारण ये आपस में इनमें सादृश्य संबंध है, इसलिए ये गौणी के उदाहरण है। गौर वाहिक गौर अयम, ये दोनों गौणी लक्षणा है, जिसमें से गौर वाहिक है वो सारोपा का है और जो गौर अयम है वो साध्यवसाना लक्षणा है। ये था गौणी। अब देखिए शुद्धा सारोपा लक्षणा कौन सी है, तो शुद्धा अर्थात सादृश्य से इतर संबंध, पहले तो हमें इस बात का ध्यान रखना है। और सारोपा, सारोपा तो वही है कि दोनों का जहां शब्दतः कथन होगा, उपमान और उपमेय दोनों का जहां शब्दतः कथन होगा। तो यहाँ देखिए आयुर्घृतम अर्थात घी ही आयु है, घी ही आयु है, इसको कहने से हमें क्या समझ आया, ये तो हमारा मुख्यार्थ हो गया, तो घी ही आयु है, तो अर्थात आयु का कारण घी ही है। तो यहाँ पर क्या हो गया है, आयु और घी में क्या हो गया है, कार्य कारण संबंध हो गया है। आयु का कारण घी है अर्थात दीर्घायु का कारण घी है, इस तरह से हम कह सकते हैं। तो जो आयु है उसका कारण क्या है, घी है, अर्थात उसका कार्य क्या है, घी है। तो आयुर्घृतम, तो आयु और घृत जो कार्य और कारण दोनों हैं उनका शब्दतः कथन होने के कारण यहाँ सारोपा है। और सादृश्य से इतर संबंध, सादृश्य से इतर क्या संबंध है यहाँ पर, कार्य और कारण संबंध है, तो सादृश्य से इतर संबंध होने के कारण यहाँ पर शुद्धा लक्षणा है। तो ये हो गई शुद्धा सारोपा लक्षणा। तो देखिए जहां पर दोनों शब्दों उपमान और उपमेय दोनों का कथन आपको दिखाई दे वहां होगी सारोपा, और संबंध आपको ध्यान रखना है, गौणी में सादृश्य संबंध और शुद्धा में सादृश्य से इतर संबंध। और साध्य वसाना में आपको केवल उपमान ही देखने को मिलेगा, केवल उपमान देखने को मिलेगा, वो उपमेय का अपने अंदर निगीर्ण निगरण कर लेता है। तो शुद्धा साध्यवसाना लक्षणा का उदाहरण देखिए, आयुरेवेदम, कि आयु ही है, यह आयु ही है, ऐसा कहने का अर्थ है। तो क्या आयु ही है? यहाँ पर घृत का जो है वो शब्दतः कथन हमें नहीं प्राप्त हो रहा है, इसको आप ऐसे भी ध्यान रख सकते हैं कि साध्य वसाना में वो निगिरण कर लेगा, उसका जो उपमान है उपमेय का निगिरण कर लेगा, तो उपमेय हमें दिखेगा भी नहीं, वहां उसका कथन वहां हमें दिखेगा भी नहीं। तो यहाँ साध्य वसाना जो है वो यहाँ साध्य वसाना हो गई है और आयु और घी, इदम जो पद है वो घी के लिए आया है, तो इन दोनों का आपस में कार्य कारण संबंध होने के कारण यहाँ कौन सी लक्षणा हो गई है? शुद्धा लक्षणा। तो ये तो हो गए हमारे लक्षणा के छह भेद। अब आपको ये समझना है कि ये छह भेद किस प्रकार से किसके किसके हैं, तो उसके लिए मैंने एक चार्ट आपके लिए बनाया है। तो देखिए, लक्षणा षड्विधा मम्मट ने कही है। अब पहले इसके दो भेद होंगे, लक्षणा के पहले दो भेद होंगे, शुद्धा और गौणी। अब हमने इतना तो हमने देखा कि जो इमऊ भेदऊ वाली जो कारिका थी उससे इतना तो हमें समझ आया कि जो सारोपा और साध्यवसाना है वो तो दोनों के लक्षण होंगे, दोनों के भेद होंगे, शुद्धा के भी होंगे और गौणी के भी होंगे। किंतु जो हमने शुरू शुरू में जो उपादान लक्षणा और लक्षण लक्षणा देखी थी वो केवल शुद्धा के ही भेद होते हैं। आचार्य मम्मट ने जहां इन दोनों की परिभाषा दी है उस कारिका में कहा है कि ये जो दो भेद हैं ये केवल शुद्धा के ही होंगे, गौणी के नहीं होंगे। तो देखिए जो शुद्धा हो गई वो इस तरह से चार प्रकार की हो गई। शुद्धा कितने प्रकार की हो गई? चार प्रकार की। उपादान लक्षणा जिसका उदाहरण है कुंतः प्रविशंति, प्रयोजन ये रूढ़ी लक्षणा है, प्रयोजनवती लक्षणा है यहाँ पर। तो शुद्धा लक्षण लक्षणा, शुद्धा का जो दूसरा रूप है लक्षण लक्षणा, उसमें जो गंगायाम घोषा है वो प्रयोजनवती है और कर्मणि कुशला जो है वो है रूढ़ी। इसी प्रकार जो सारोपा है वो आयुर्घृतम उसका उदाहरण है। तो इस चार्ट को आप अच्छे से याद कर लीजिए, एग्जाम में ज्यादातर उदाहरण के साथ लक्षणा को पूछा जाता है। तो सारोपा, शुद्धा, सारोपा, इस तरह से आपको याद रखना है। शुद्धा सारोपा ये है आयुर्घृतम इसका उदाहरण है, शुद्धा साध्यवसाना आयुर्वेदम। और गौणी जो है उसके दो ही भेद हैं, सारोपा और साध्यवसाना। गौणी सारोपा का जो उदाहरण है वो है गौरवाहिका और गौणी साध्यवसाना का जो उदाहरण है वो है गौर अयम। इस तरह से I hope कि आपको लक्षणा अच्छे से समझ आ गई होगी। ये थोड़ा सा जटिल विषय है किंतु मैंने कोशिश की है आपको अच्छे से समझाने की।
अब ये यहाँ तक हमारी दो शब्द शक्तियां हो गई। तीसरी है व्यंजना शब्द शक्ति। इसके लिए आचार्य मम्मट ने कोई विशेष परिभाषा नहीं दी है, किंतु उनके अनुसार लक्षणा के द्वारा जो व्यापार सिद्ध नहीं हो पाता उसके लिए हमें व्यंग्यार्थ की आवश्यकता पड़ती है। तो वो जो व्यंग्यार्थ है वो व्यंजना शब्द शक्ति से ज्ञात होता है। तो इस व्यंजना शब्द शक्ति को आचार्य मम्मट ने दो प्रकार का बताया है। दो प्रकार का कैसे? शाब्दी व्यंजना और आर्थी व्यंजना। और जो शाब्दी व्यंजना है वो भी दो प्रकार की मानी है, अभिधा मूला और लक्षणा मूला। अब पहले हम देखेंगे शाब्दी व्यंजना को। शाब्दी व्यंजना के दो भेद इन्होंने बताए हैं, अभिधा और लक्षणा। तो अभिधा के लिए इन्होंने कहा है, अनेकार्थस्य शब्दस्य वाचकत्वे नियंत्रिते संयोगाद्यैर्वाच्यार्थधीकृत व्यापृतिरंजनम। इस अभिधा मूला जो व्यंजना है उसके लिए इनका कहना है कि संयोग आदि, संयोग आदि इन्होंने चौदह कुछ उदाहरण दिए हैं संयोग आदि के हिसाब से, उसके अनुसार से इन्होंने चौदह उदाहरण दिए हैं अनेकार्थक शब्दों में। ये जो शब्द होते हैं अभी आपको परिभाषा से समझ आएगा। तो संयोग आदि से अर्थ यहाँ पर उन चौदह जो प्रयोजन इन्होंने बताए हैं, अनेकार्थक जो शब्द बताए हैं उनसे है। तो संयोग आदि के द्वारा अनेकार्थक शब्दों के वाचकत्व के नियंत्रित हो जाने पर, संयोग आदि के द्वारा कोई जो शब्द होता है उसके अनेक अर्थ होते हैं, कई शब्द होते हैं जिनके एक से ज्यादा अर्थ होते हैं, तो उनका जो वाचकत्व है, जो अर्थ है, वो नियंत्रित हो जाने पर, किसी एक अर्थ में नियंत्रित हो जाने पर उससे भिन्न, उससे अलग जो अवाच्य अर्थ है, अवाच्य अर्थात जो हमें वहां कहा हुआ नहीं है, उस अर्थ की प्रतीति कराने वाली शब्द, उस अर्थ का प्रतीति कराने वाला शब्द का व्यापार अभिधा मूला व्यंजना है। अर्थात संयोग आदि जो इन्होंने अनेकार्थक चौदह शब्द बताए हैं संयोग आदि के माध्यम से, उसके द्वारा, उन संयोग आदि के द्वारा कई शब्द होते हैं जो अनेक अर्थों में प्रयुक्त होते हैं। तो ऐसी स्थिति में उनका जो अर्थ क्या होता है वो नियंत्रित हो जाता है किसी एक अर्थ में। तो ये जो अभिधा मूला व्यंजना है ये क्या करती है, उन संयोग आदि के द्वारा उस अर्थ के नियंत्रित हो जाने पर उसका जो भिन्न अवाच्य अर्थ है, अवाच्य अर्थ जो वहां कहा नहीं गया है, वो जो अवाच्य अर्थ है उसकी प्रतीति कराती है। और क्योंकि शब्द से इसकी प्रतीति होती है तो वो ये कौन सी व्यंजना हो गई, शाब्दी। शाब्दी में अभिधा मूला व्यंजना। उदाहरण से आप इसको समझिए, जैसे यहाँ पर है सशंख चक्रो हरि, सशंख चक्रो हरि, स से अर्थ है यहाँ पर सहित, शंख और चक्र हरि, तो शंख और चक्र से युक्त हरि। तो यहाँ पर संयोग के द्वारा मैंने कहा था चौदह अनेकार्थक शब्दों का अर्थ इन्होंने बताया है, अनेकार्थक में चौदह कुल शब्द इन्होंने बताए हैं। तो यहाँ पर शंख और चक्र से सहित हरि, इस तरह से तो सहित होना अर्थात शंख और चक्र का उनके साथ संयोग है। तो यहाँ पर जो हरि शब्द है, हरि के अनेक अर्थ होते हैं। हरि को हम कृष्ण विष्णु भी कहते हैं, मतलब अनेक भगवानों के लिए हम हरि शब्द का प्रयोग करते हैं। उसके अतिरिक्त अन्य अर्थों में भी हरि शब्द का प्रयोग होता है। किंतु यहाँ पर जब बात हो रही है तो शंख और चक्र से युक्त हरि संयोग, अर्थात शंख और चक्र का जिसके साथ संयोग है वहां हरि शब्द का अर्थ यहाँ पर आएगा। ये आपको समझना है। तो यहाँ जो हरि शब्द था वो अनेक अर्थों में जा रहा था, किंतु शंख और चक्र का संयोग होने के कारण हरि यहाँ किसके लिए कह दिया गया है? विष्णु के लिए। इसी प्रकार स्थाणुम भज भवच्छिदे, ये चौदह हैं, किंतु मैंने यहाँ पर उदाहरण के लिए आपको दो ही बताए हैं। तो स्थाणुम भज भवच्छिदे, स्थाणु यहाँ पे क्या अर्थ होता है, अगर हम अर्थ देखते हैं तो यहाँ पर अर्थ होता है कि भव अर्थात संसार को छिदे पार उतारने के लिए स्थाणुम भज, स्थाणु का भजन कर। अब स्थाणु जो है वो ठूंठ को भी कहते हैं, जो सूखा सा पेड़ का तना होता है वो ठूंठ कहलाता है। तो स्थाणु यहाँ पर ठूंठ भी है, लेकिन क्या हमने क्या अर्थ किया कि संसार को पार उतारने के लिए स्थाणु का भजन कर। तो क्या वो ठूंठ का भजन करने से हम संसार से पार पा सकते हैं? नहीं पा सकते। तो यहाँ पर प्रयोजन उसका कारण है संसार को पार करने के लिए। तो यहाँ पर उस स्थाणु के लिए कोई कारण बताया गया है कि इस कारण से तू उस स्थाणु का भजन कर। तो यहाँ पर प्रयोजन हो गया है। तो इस अर्थ में भजन कर अर्थात स्थाणु शब्द का यहाँ पर अर्थ दिया गया है शिव। तो यहाँ पर हमने तो उसको ठूंठ ही समझा, किंतु यहाँ पर हमारे पास कोई प्रयोजन था कि संसार को पार करने के लिए स्थाणु को भज, उसका भजन कर। तो यहाँ पर प्रयोजन होने के कारण से स्थाणु शब्द का हमने जो अवाच्य अर्थ था वो क्या हुआ? शिव। तो ये इसका अर्थ होगा। तो इस प्रकार इन्होंने संयोग आदि चौदह अनेकार्थक शब्द यहाँ पर बताए हैं। तो ये थी अभिधा मूला व्यंजना, अर्थात जिसमें हमें सीधा सीधा शब्द से ही अर्थ प्राप्त हो रहा है। फिर आती है दूसरी शाब्दी व्यंजना का दूसरा भेद, लक्षणा मूला व्यंजना। इसके लिए आचार्य मम्मट कहते हैं यस्य प्रतीतिम आधातुम लक्षणा समुपास्यते, अर्थात जिसकी प्रतीति आधातुम कराने के लिए लक्षणा समुपास्यते, लक्षणा का उपास्यते अर्थात आश्रय किया जाता है। अर्थात लक्षणा मूला व्यंजना में होने को तो ये व्यंजना है, किंतु इसके मूल जो है वो लक्षणा है, क्योंकि इसकी प्रतीति कराने के लिए हमें लाक्षणिक शब्द का आश्रय लेना पड़ता है। हमने पीछे देखा कि लक्षणा के तीन मुख्य व्यापार थे, उनमें से रूढ़ी और प्रयोजन भी एक मुख्य व्यापार है। तो जहां पर लक्षणा रूढ़ी में होती है तो वहां तो वो व्यंग्य से रहित होती है, वहां हमें कोई व्यंग्यार्थ मिलता नहीं है। जो लक्षणा में, रूढ़ी में जो लक्षणा है वो व्यंग्य से रहित होती है, किंतु जो प्रयोजन है, रूढ़ी और प्रयोजन में जो प्रयोजन है वहां पर जो लक्षणा होती है वो व्यंग्य के सहित होती है, वहां व्यंग्य होता है। तो जो प्रयोजन होगा वहां पे उसको हम व्यंजना व्यापार से ही जान सकते हैं, व्यंग्य अर्थ को हम वहां व्यंजना से ही जान सकते हैं। और इस व्यंग्य रूप प्रयोजन के विषय में लक्षणा से भिन्न कौन सा व्यापार हो जाएगा वहां पर? व्यंजना व्यापार। जब हमें उस व्यंग्य का ज्ञान करना होगा, उस व्यंग्य रूप जो प्रयोजन है उसका जब हमें ज्ञान करना होगा तो वहां पर लक्षणा से भिन्न व्यंजना व्यापार हो जाएगा। तो इस प्रकार यहाँ पर जो लक्षणा है उससे ही व्यंजना व्यापार की उत्पत्ति मानी गई है, इसलिए लक्षणा मूल में होने के कारण इसको हम कह देते हैं लक्षणा मूला व्यंजना। जैसे कि जो गंगायाम घोषा है वो जो उदाहरण है वो लक्षणा मूला व्यंजना का है, क्योंकि जो व्यंग्य प्रयोजन रूप जो अर्थ मिला है हमें यहाँ पर शैत्य पावनत्वादि, वो हमें अन्य उनसे नहीं मिल सकता था, इसलिए यहाँ पर हमें लक्षणा मूला व्यंजना का आश्रय लेना पड़ता है। तो यहाँ पर लाक्षणिक शब्द का आश्रय लेने के कारण से हम क्या कह देंगे इसको? लक्षणा मूला व्यंजना। तो ये थी शाब्दी व्यंजना के दो भेद। अब आती है दूसरी आर्थी व्यंजना। आर्थी व्यंजना अर्थात मम्मट के अनुसार वक्ता, बोधव्य, काकू, वाक्य, वाच्य, अन्य सन्निधि, प्रस्ताव, देश, काल आदि शब्द से। ये कुछ शब्द मम्मट ने बताए हैं कि वक्ता के अनुसार, बोधव्य के अनुसार अर्थात सुनने वाले के अनुसार, काकू के अनुसार, वाक्य के अनुसार, वाच्य के अनुसार, इस तरह से ये कुछ बताए हैं इन्होंने शब्द। आदि शब्दों से ग्राह्य चेष्टा आदि के वैशिष्ट्य से सहृदय को अन्यार्थ की प्रतीति कराने वाला अर्थ आर्थी व्यंजना है। कहने का तात्पर्य है जब हम कोई बात बोलते हैं तो वक्ता का कहने का अर्थ उसका कुछ और होता है, तो उस बात को जब हम इन शब्दों से समझते हैं, वक्ता, बोधव्य और इन आदि शब्दों से जब कोई सहृदय अन्य अर्थ की, अन्य अर्थ का ग्रहण करता है तो वहां पर जो अर्थ का व्यापार होता है वो कौन सी व्यंजना कहलाती है? आर्थी व्यंजना। तो ये थी आचार्य मम्मट के अनुसार तीनों शब्द शक्तियां। उम्मीद है आपको समझ आया होगा। तो यदि ये टॉपिक आपको समझ आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। जय तु संस्कृतम।